Hey yo everybody, how's it going? It's me Anime Warrior Legends here. तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक ब्रांड न्यू एनिमे के बारे में जिसका नाम है the strongest tanks labyrinth raids. तो इस एनिमे के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि कुछ लोग एक लेब्रिंथ रेड में पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं। तो उसी वक्त हमारा जो मेन प्रोटैगनिस्ट है जिसका नाम है रूडो, वो हमसे कहता है कि एक लेब्रिंथ रेड में कई सारे रोल्स होते हैं जैसे कि अटैकर और हीलर, लेकिन हमारे हीरो का रोल है एक टैंक का, यानी कि उसका काम है एक रेड में एनिमी के अटैक्स को ब्लॉक करना और अपने टीम मेंबर्स को प्रोटेक्ट करना। तो अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि जो रूड है हमारा मेन प्रोटैगनिस्ट, वो अपने बहन के सपने देख रहा होता है जिसका नाम है मनीषिया। तो फिर उसकी टीममेट आकर उसे कहती है कि तुम फिर से अपने बहन के बारे में सपने देख रहे हो। तो वो उसे कहता है तो इसमें क्या हुआ? तो फिर वो उसे कहती है कि तुम्हें कोई और इंटरेस्ट ढूंढने चाहिए। वो उससे कहता है जैसे कि, तो उसने कहा प्यार या कुछ और। तो वो कहता है नहीं, मेरे बहन से तो ज़्यादा क्यूट कोई है ही नहीं। फिर वो उससे कहता है कि वैसे भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं बाकी इंटरेस्ट से दूर रहूँ ताकि मैं अपनी बहन के इनक्योरेबल डिजीज़ को ठीक कर सकूँ एक लेब्रिंथ ट्रेजर से जो कोई भी विश ग्रांट कर सकती है। फिर रूड निन से कहता है कि कल की बैटल में जो हुआ उसके लिए मुझे माफ़ करना, मेरी वजह से तुम लोगों को ट्रेजर नहीं मिल पाया। फिर निन उससे कहती है नहीं ऐसी बात नहीं है, तुमने अपनी टैंक की ड्यूटी पूरी तरह से निभाई और तुम्हारी वजह से ही आज हम इतने दूर तक आ पाए क्योंकि तुम्हारी स्किल्स बहुत ही अच्छी है। लेकिन रूड उससे कहता है नहीं ये सिर्फ कल की ही बात नहीं है, पिछले कई बैटलों में मेरी शील्ड की पावर कम होती जा रही है और मैंने कई सारे पोशंस यूज़ किए जिससे तुम हीलर पर बहुत सारा बर्डन पड़ता है, तो उसके लिए प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। फिर अगले सीन में एंट्री होती है टीम के एक बहुत ही ताकतवर अटैकर की जिसका नाम होता है किग्रस। उसे देखने के बाद आसपास के सभी लोग कहने लगते हैं कि वो तो एक हीरो है जिसने इतनी कम उम्र में इतने सारे लेब्रिंथ रेड को कॉन्कर कर चुका है। फिर वो आके रूट से कहता है कि टीम में एक नई टैंक लेकर आया हूँ। तो फिर नींद उससे कहती है कि एक टीम में तो सिर्फ छः ही लोग रह सकते हैं, तो हम सबको मिला के तो सात हो गए। फिर किग्रस रूट से कहता है कि तुम टीम से डिसमिस हो चुके हो। निन उससे कहती है कि रूट की इसमें कोई गलती नहीं है, रूट ने अपना काम बहुत ही अच्छे से किया है तो तुम उसे नहीं निकाल सकते। फिर किग्रस कहता है इसमें रूट की ही गलती है क्योंकि उसकी बेकार स्किल्स की वजह से हम कल वहाँ से मरते मरते बचे हैं, अगर हम वहाँ से सही वक्त पर नहीं निकलते तो शायद हम वहीं पर मर चुके होते। फिर वो कहता है कि इसी स्किल्स की वजह से मैं रूट को टीम से डिसमिस कर रहा हूँ, मैं एक नई टैंक लेकर आया हूँ जो कि डिफेंड करते करते अटैक भी कर सकती है, तो ये रूट से कहीं ज़्यादा बेटर है। इतना सब कुछ होने के बाद जब रूट वहाँ से जा रहा होता है तो किग्रस उसे रोक कर कहता है कि तुम्हारी वजह से कल हमें कोई रिवॉर्ड्स नहीं मिले, और फिर ये कहकर वो रूट की तलवार उससे छीन लेता है और वहाँ से चला जाता है। के बाद निन उससे कहती है कि क्या तुम सच में जा रहे हो रूड? फिर रूड उससे कहता है हाँ मैं जा रहा हूँ, लेकिन तुम वो गांव जानती हो जहाँ मैंने तुम्हें बताया था, जहाँ मैं और मेरी बहन रहते हैं।
तो फिर निन कहती है हाँ एवेंशियन राइट? तो फिर रूट कहता है हाँ तुम्हें जब भी मुझसे मिलना हो वहाँ आ सकती हो, मैं तुमसे दोबारा मिलने के लिए इंतज़ार करूँगा। फिर जब रूड वहाँ से निकलता है तो वो एक फाउंटेन के पास बैठा हुआ होता है और वो ये सोच रहा होता है कि अब मैं अपने गांव वापस लौटने से पहले क्या करूँ। फिर तीन एक्सप्लोरर्स उसे वहाँ बात करते हुए दिखते हैं और वो उनकी बातें सुनता है। वो एक एक्सकॉट मिशन की बात कर रहे होते हैं और रूड ये सुनकर खुश होता है क्योंकि वो मिशन जहाँ पर जाने वाले होते हैं वो उसके गांव से थोड़ा ही दूर होता है। तो रूड उनसे कहता है कि क्या मैं ज्वाइन कर सकता हूँ? पहले वो उससे उसका रैंक पूछते हैं, लेकिन रूड उससे पहले कुछ जवाब देता है। उनमें से एक लड़की उसे पहचान लेती है। फिर जब उन्हें पता चलता है कि ये रूड है जो कि एक बहुत बड़ी टीम से आया है, तो वो उसे इजीली अपनी टीम में आने दे देते हैं। फिर वो लोग एडवेंचर के लिए निकलते हैं। फिर रास्ते में वो कई सारे वाइल्ड जानवरों से फाइट करते हैं। फिर रात होती है, तब एडवेंचरर्स कहते हैं कि हमें अभी यहाँ ब्रेक ले लेना चाहिए। रूड उनसे कहता है कि ये जंगल बहुत ही घना और डरावना है, तो हमें इसे एक ही शॉट में पार कर देना चाहिए। जैसे ही वो लोग आगे बढ़ते हैं वहाँ एक लड़की आ रही होती है। फिर वो आसपास रूट चेक करता है कि वहाँ कोई और है तो नहीं, और वहाँ कोई नहीं होता है। फिर वो देखता है कि ये लड़की बहुत ही गंभीर हालत में है और उसके सीने पे एक मैजिकल स्टोन लगा हुआ होता है। वो उससे कहता है क्या तुम ठीक हो? इससे पहले कि वो और कुछ पूछता, वहाँ से एक फॉरेस्ट स्नेक बाहर आता है, बहुत ही जायंट फॉरेस्ट स्नेक। तो रूड उसे कहता है कि जल्दी से जाके कवर ले लो और बाकी टीम मेंबर्स को बाहर बुलाता है। वो सोचते हैं कि हम इन बड़े फॉरेस्ट स्नेक से लड़ नहीं सकते, लेकिन फिर रूड अपनी स्किल्स यूज़ करके उस स्नेक को अपनी तरफ खींच लेता है और अपने टीममेट से कहता है कि मैं इसका ध्यान भटकाता हूँ, तब तक तुम लोग इस पर हमला करो। और फिर वो उस पर हमला करते हैं। रूड उन्हें मोटिवेट करता है कि हम जीत सकते हैं। और फिर जब स्नेक फाइनल अटैक कर रहा होता है तो रूड उस ए, अपनी शील्ड से रोकता है और फिर अपने टीममेट से कहता है कि अब इस पे एक फाइनल ब्लो करो, और फिर वो सब मिलके उसे हरा देते हैं। फिर बैटल ख़त्म होने के बाद रूड उस लड़की के पास जाता है और उससे पूछता है कि क्या तुम्हें चोट लगी है? वो नहीं कहती है। रूड ये सुनकर बहुत ही खुश होता है और फिर वो उससे पूछता है कि क्या तुम उस मॉन्स्टर से भाग रही थी? फिर वो कहती है हाँ। उससे पूछता है कि अब इसके बाद तुम्हारा क्या प्लान है, कहीं तुम्हारे पास कोई जगह है जाने के लिए? फिर वो लड़की कहती है नहीं। फिर रूड उससे कहता है कि अगर तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं हो तो तुम मेरे साथ आ सकती हो। और फिर रूड उसे अपने साथ लेके जाता है अपने गांव में। फिर जो ओल्ड मैन रहता है वो उसे पहनने के लिए कुछ अच्छे कपड़े देता है और फिर रूड उससे कहता है कि जाओ तुम अभी चेंज कर कर आ जाओ। फिर रूड और ओल्ड मैन एक बात कर रहे होते हैं कि कहीं ये लड़की कोई स्लेव तो नहीं है जो भाग कर आई है। फिर वो ओल्ड मैन कहता है कि हाँ मुझे भी यही लगता है। फिर रूड उससे कहता है कि अभी कुछ समय के लिए तो मैं इसे अपने साथ अपने गांव लेकर जा रहा हूँ।
एस्कॉर्ट मिशन खत्म होने के बाद रूड के टीममेट्स और ओल्ड मैन उसे उसके गाँव से थोड़ी दूर पर छोड़ देते हैं। रूट के टीममेट्स रूट से पूछते हैं कि क्या तुम्हारे पास कोई टीम है और नहीं है तो क्या तुम हमारी टीम ज्वाइन करोगे? रूड उनका ऑफ़र डिक्लाइन कर देता है ये कहकर क्योंकि उसे अपनी बहन के साथ रहना होता है और वो उन्हें मना कर देता है। वहाँ से एक दूसरे को बाय करके आगे बढ़ रहे होते हैं। रूड उस लड़की को अपने साथ लेकर जा रहा होता है। रूड और वो लड़की वहाँ साथ चल रहे होते हैं। तब वो उस लड़की से कहता है कि मेरा नाम रूड है, तुम्हारा नाम क्या है? फिर वो उससे कहती है, मेरा कोई नाम ही नहीं है। बस जो न्यूनेस के पेटल गिर रहे होते हैं तो उस ल्यूनेस के पेटल्स को देख के रूड उसका नाम रखता है ल्यूना। लड़की को वो नाम बहुत ही अच्छा लगता है और वो रूड को thanks कहती है और फिर दोनों अपने गाँव की तरफ़ जाते हैं। जब रास्ते में वो दोनों कैंपिंग कर रहे होते हैं, तब कुछ जानवर आके उन पर हमला करते हैं और फिर वो लड़की उन जानवरों को इतने तेज़ी से मारती है। तब रूट सोचता है कि यार इसके पास तो कोई ताकत ही नहीं थी। फिर रूट उससे पूछता है कि क्या तुम कोई स्किल्स पोजेस करती हो? तो वो कहती है हाँ मेरे पास अप्रेजल स्किल्स है। फिर रूड उससे कहता है कि ये स्किल्स तो बहुत ही कम लोगों के पास है। फिर रूड उससे पूछता है कि क्या तुम मेरी स्किल्स को अप्रेजल करोगी? वो कहती है हाँ। फिर वो लड़की रूड को उसकी स्किल्स के बारे में बताती है। फिर रूट को पता चलता है कि उसके पास जो स्किल्स है वो बहुत ही बेनिफिशियल है उसके टीममेट्स के लिए। और फिर यहीं पर एपिसोड ख़त्म होता है। अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कर देना यार, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो जो कि anime देखते हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो पे अगर 1000 लाइक्स किए तो तुम्हें इस वीडियो का सेकंड पार्ट ज़रूर मिलेगा।